Stand alone MCQs, diagram based MCQs, case based MCQs और कॉम्पिटेंसी बेस्ड एमसीक्यूज, ऐसे 40 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे सिर्फ और सिर्फ 90 मिनट्स के अंदर। आपको क्या लगता है?
आसान है क्या? क्या? ऐसा पेपर करना जिसमें टाइम बहुत कम मिले। It's the most horrible feeling in the world.
दोस्तों मैं आज आपको दो बड़ी चीजें बताने जा रहा हूं। So every class 10th and class 12th student should know this. To the point and exclusive information आपसे मैं शेयर करूंगा। समय ज्यादा नहीं है तो सीधा मुद्दे की बात पे आता हूं। शुरू करते हैं आज की video. Welcome to Dear Sir. सबसे पहली बात, cbse के कंट्रोलर सर संयम भारद्वाज जी ने अनऑफिशियली न्यूज के माध्यम से ये बात शेयर कर दी कि आप लोगों के टर्म वन के बोर्ड एग्जाम 15 नवंबर से शुरू हो जाएंगे। वैसे तो बहुत से बच्चे दिसंबर में एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो इस हिसाब से तो आपका एक महीना तैयारी का और कम हो गया। एग्जैक्ट डेट पता करने के लिए हमारी टीम ने कॉल करके कंफर्मेशन ली तो 99% ये पता लगा है कि 1 अक्टूबर को, यानी आज से 7-8 दिन बाद ही आपकी ऑफिशियल डेट्स अनाउंस कर दी जाएंगी। तो इसका मतलब मेरे दोस्तों ये कि सिर्फ आपके पास टर्म वन के बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए 7 हफ्ते बचे हैं। जी हां, सिर्फ और सिर्फ 7 वीक्स। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक्सक्लूसिव बोर्ड पेपर को क्रैक करने की चैप्टर बेस्ड ट्रिक्स। जी हां दोस्तों, चैप्टर वाइज कुछ ट्रिक्स लेकर आया हूं मैं आपके लिए, ताकि मेरा कोई भी विद्यार्थी maths की तैयारी में टर्म वन के अंदर पीछे ना रहे। भले ही आपने कोई महंगी कोचिंग नहीं ली, भले ही आपने स्कूल की क्लासेस अटेंड नहीं करी, लेकिन कोई बात नहीं, आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपकी पूरी तैयारी करवाऊं। तो जो ट्रिक्स मैं आज आपको बताने जा रहा हूं वो ट्रिक्स आप फॉलो कर लेना, सिंपल एज that. सबसे पहले हम बात करते हैं पेपर के ब्लूप्रिंट की, यानी पेपर किस तरह का आएगा, सेक्शन ए, बी और सी, और उसमें आपको कितना कितना टाइम देना है। आइए वो हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो ये आ गया आपके सामने आपका ब्लूप्रिंट, मैं साइड में हो गया हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, बहुत ज्यादा जरूरी है ये, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं अब। तो सेक्शन ए के अंदर आपको मिलेंगे 19 एमसीक्यूज ऐसे जो स्टैंड अलोन वाले हैं। स्टैंड अलोन मतलब अलग-अलग चैप्टर से आपके अलग-अलग एमसीक्यूज बनेंगे। इस टाइप से यहां पर मैंने कुछ एग्जांपल के लिए आपको दिखाए भी हैं। और एक एमसीक्यू आपका होगा जो कि डायग्राम या ग्राफ बेस्ड होगा। कोई डायग्राम आपको दे दिया जाएगा, कोई एक सवाल ग्राफ का आपका हो सकता है सेक्शन ए के अंदर। इस तरीके से आपके बन जाएंगे 20 सवाल। लेकिन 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 क्या आपको सिर्फ और सिर्फ 16 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, 16 एमसीक्यू आपको सॉल्व करने हैं। अब सवाल ये उठता है कि कितना टाइम आपको इसमें लगाना है। बहुत ध्यान से मेरी बात सुन लीजिए, इसको आप नोट भी कर लीजिएगा कि सेक्शन ए को आपको सॉल्व करना है ओनली इन 20 मिनट्स, मतलब आपको 20 मिनट लगाने हैं सेक्शन ए को सॉल्व करने में। 20 मिनट में आपका सेक्शन ए सॉल्व हो जाना चाहिए।
तो सेक्शन ए हम निपटाएंगे 20 मिनट के अंदर, ये बात हमने सीख ली है। अब सेक्शन बी की बात कर लेते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, सेक्शन बी सेक्शन ए से थोड़ा ज्यादा डिफिकल्ट रहने वाला है। क्यों रहने वाला है? क्योंकि इसके अंदर जो ये स्टैंड अलोन वाले क्वेश्चन है इनकी संख्या देखिए आप कम हो गई है। यहाँ पर आपके स्टैंड अलोन वाले सिर्फ 14 या 15 ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, लेकिन, लेकिन ये कि यहाँ पर आपके डायग्राम और ग्राफ बेस्ड वाले क्वेश्चंस की संख्या बढ़ गई है। इसमें सेक्शन बी में आपको ज्यादा ग्राफ वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ज्यादा ज्यादा डायग्राम वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो इनमें आपको ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, बड़े सवाल होंगे आपके ये सेक्शन बी के अंदर। प्लस एक चीज और इसमें एक्स्ट्रा है क्या, वो ये है कि इसके अंदर आपको एक एमसीक्यू मिलेगा जो कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड और केस बेस्ड वाला होगा। जैसे यहां पर ये ओलंपिक्स के रिंग दे रखे हैं, इस टाइप का पूरा केस बेस्ड बना दिया गया आपका, तो ऐसा आपको एक एमसीक्यू देखने को मिलेगा जो केस बेस्ड होगा सेक्शन बी के अंदर ही। वही बात इसमें भी आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 16 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। अब बात कर लेते हैं कितना टाइम इन्वेस्ट करना है। तो आप बन जाइए हेरा फेरी की अनुराधा, एक का डबल कर दीजिए आप, मतलब सेक्शन ए में आप दे रहे थे 20 मिनट, तो सेक्शन डी में आप डबल टाइम देंगे, 40 मिनट में आपको सेक्शन बी करना है, एक का डबल कर दीजिए फटाफट। तो यहां पर आप देंगे सेक्शन बी को 40 मिनट, 40 मिनट के अंदर या 40 मिनट आपको लगाने हैं सेक्शन बी को सॉल्व करने में। कितने मिनट लगाएंगे? 40 मिनट। कितना टाइम आपका हो गया? आपका एक घंटा हो चुका है पेपर करते हुए। सो गाइस, सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों में ही आपको तीन टाइप्स के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। First one is stand alone वाले एमसीक्यूज हो जाएंगे, second one is diagram and graph based MCQ, and third one is competency based और केस बेस्ड क्वेश्चंस। आइए दोस्तों, अब बात करने जा रहा हूं मैं इनकी ट्रिक्स और टिप्स की कि कौन सी ट्रिक्स आप यूज कर सकते हैं कि आपके आंसर्स आएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टैंड अलोन वाले एमसीक्यूज की टिप्स और ट्रिक्स की। देखिए मेरे दोस्तों, इनके अंदर जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे आपको ये ये पहचानना है कि उसके अंदर कौन सा फॉर्मूला लग रहा है या कौन सी थ्योरम लग रही है। अगर आपने इतना काम कर लिया ना, बस मुन्ना राजा हो, मजे आ जाएंगे आपके। बस ये पता करना है कौन सा फॉर्मूला लगा है, कौन सी थ्योरम लगनी है, वो थ्योरम लगाओ, छोटी सी कैलकुलेशन, एक मिनट के अंदर आपका आंसर आ जाएगा। प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूं आपको। अभी मैं आपके सामने Sample paper के अंदर से ही पूछा गया एक सवाल ले लेता हूं। ये देखिए, ये सवाल है आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाले चैप्टर के अंदर से। सवाल में हमसे पूछा जा रहा है कि एक ट्रायंगल के हमें कोऑर्डिनेट दे रखे हैं एबीसी के, मतलब एक ट्रायंगल इस तरीके से बना हुआ है, उसके तीनों जो कोने हैं उसके हमें वर्टिसेस के वो दे रखे हैं कोऑर्डिनेट्स, और हमें एक जी दे रखा है बीच का, यहाँ पर सेंटर का कोऑर्डिनेट्स। अब हमसे पूछिए एक्स और वाई की वैल्यू। अब मैंने सोचा भैया एक ट्रायंगल है और बीच में एक सेंटर का पॉइंट है, एक ट्रायंगल है एक सेंटर का पॉइंट है, एक ट्रायंगल एक सेंटर का पॉइंट है। याद आ गया, दिमाग की बत्ती जल गई। कैसे सेंट्रोइड फॉर्मूला लगेगा इसमें, जब सेंटर की बात हो रही है ट्रायंगल के, तो मैं क्या करूंगा, अगर मुझे सेंट्रोइड वाला फॉर्मूला पता है तो चुटकी बजाते ही आंसर आ जाएगा। बस क्या करना है आपको, आपको ये सेंट्रोइड वाला फॉर्मूला फिर पुट करके लगा देना है। छोटी सी कैलकुलेशन, एक मिनट के अंदर आपका आंसर आ जाएगा। वेरिएबल भी सेम के सेम है, एक्स और वाई है, कुछ भी अलग नहीं है। यहाँ पर जी की जगह जी की वैल्यू, यहाँ पर एक्स और वाई की जगह सारी वैल्यूज आ जाएंगी, सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। इस तरीके से आपको ये करना है। आइए इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चैप्टर से दो सवाल तो आपके आने ही आने हैं, ये आप मान के चलिए। यहाँ पर एक सवाल मैंने और लिया है। देखिए यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि ए पॉइंट और बी पॉइंट से एक लाइन बनाई जाती है, तो वो लाइन जो है एक्स एक्सिस जो है वो उसको डिवाइड कर देती है। किस रेशियो में डिवाइड करेगी? जहां रेशियो की बात आ जाएगी मेरे दिमाग की बत्ती फिर से जल जाएगी कि मुझे सिर्फ और सिर्फ सेक्शन फॉर्मूला लगाना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, बस ये आपको करना है, सेक्शन फॉर्मूला लगा देना है। वेरिएबल्स भी सेम है, एक्स की जगह एक्स की वैल्यू रखो, वाई की जगह वाई की वैल्यू रखो, कुछ ही सेकेंड्स के अंदर सॉल्व होके आपका सही ऑप्शन, सही आंसर आपकी आंखों के सामने होगा। तो इस तरीके से आप सारे स्टैंड अलोन एमसीक्यूज कर सकते हैं कि अगर आपने फॉर्मूला या थ्योरम पकड़ ली उस सवाल की तो आपका वो सवाल 100% सही होगा। अब ये फॉर्मूला और थ्योरम कैसे पकड़ोगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, अभी वीडियो देखते रहो इसीलिए। अब लेकिन उससे पहले मैं बात करूंगा डायग्राम बेस्ड वाले और ग्राफ बेस्ड वाले क्वेश्चंस की ट्रिक्स की। कम ऑन गाइस, अब देख लेते हैं हम यहाँ पर डायग्राम बेस्ड वाले एमसीक्यूज की क्या ट्रिक्स और क्या तरीका हो सकता है। तो मैं आपके लिए क्वेश्चन ले रहा हूँ आपके एक चैप्टर में से, जिसका नाम है एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, ठीक है। उसका भी एक सवाल cbse ने Sample paper में डाला है जो कि आपकी आंखों के सामने मैंने चिपका दिया है। यहाँ पर अगर मैं सवाल को देखूँ तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है एक अर्धवृत्त सेमी सर्कल, उसके अंदर एक ट्रायंगल बन रहा है और हमसे पूछा जा रहा है ये एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना है, छायादार पार्ट का आपको क्षेत्रफल निकालना है हिंदी वालों। तो कैसे निकल सकता है भैया? अगर मैं इस सेमी सर्कल के अंदर से ये जो ट्रायंगल त्रिभुज बन रहा है इसका क्षेत्रफल, इसका एरिया माइनस कर दूंगा तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन आ जाएगा। सिंपल है, मुझे प्लेन फिगर्स के बारे में पता होना चाहिए। मैंने यहां पर नजर दौड़ाई और पाया ये तो बिल्कुल इसके जैसा ही दिख रहा है मुझे, सेम एज इट इज, कुछ भी फर्क नहीं है। जो चीज यहां पर समझा रखी है उसी चीज से रिलेटेड सवाल पूछ लिया गया है cbse के द्वारा। तो अगर मुझे ये पता है क्या areas of combination of plane figures, plane figures का एरिया निकालना आता है, तो भैया वही चीज मैं यहां लगा के कोई सा भी सवाल, कैसी भी फिगर आ जाए प्लेन फिगर्स में, मैं उसका क्षेत्रफल निकाल दूंगा। सिंपल एज दैट, आपको यही खेल समझना है। अब है बारी केस बेस्ड वाले क्वेश्चंस की, क्या टिप हो सकती है, क्या ट्रिक हो सकती है। एक सवाल मैंने आपके लिए यहाँ पर ले लिया है। देखिए सवाल काफी लंबा चौड़ा है, पूरा केस बनाया गया कि शिवानी जो है, शिवानी ने एक पोस्टर बनाया है, उसमें उन्होंने अलग अलग चीजें दिखाई हैं, उन्होंने उसमें पंक्चुअलिटी दिखाई है, हार्ड वर्किंग दिखाई है, पैट्रियोटिज्म दिखाई है, नॉन वायलेंस दिखाया है। सवाल हमसे इसके अंदर से पहला एमसीक्यू बनाया, what is the area allotted to non violence, की जो नॉन वायलेंस वाला पार्ट है इसका एरिया कितना होगा। अब मेरे दोस्तों यहां पर आपको क्या ट्रिक लगानी है, वही आपको पहचानना है। क्या पहचानना है कि सवाल कौन से चैप्टर से लिया गया है। तो ये सवाल आपका लिया गया है एरिया रिलेटेड टू सर्कल वाले चैप्टर के अंदर से, मेजर सेक्टर और माइनर सेक्टर वाला कॉन्सेप्ट यूज हुआ है इसके अंदर। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मुझे यहाँ पर सेमी सर्कल्स नजर आ रहे हैं, तो कुछ सेक्टर भी बने हैं, तो इससे मुझे एरिया निकालना है। तो बस मैंने पहचान लिया, और उसके बाद अगर आपने एक बार पहचान लिया कि कहां पर है इसकी रूट, कहां से मुझे इसका सॉल्यूशन मिलने वाला है, फिर वो चीज आपके सामने है।
ये चीज़ आप लगा के फटाफट छोटी मोटी कैलकुलेशंस करके अपने आंसर लेकर आ जाएंगे, अगर आपने ये पहचान के ये चीज़ पता कर ली कि क्या चीज़ उसके अंदर यूज हो रही है। दोस्तों यही है ट्रिक बस। दोस्तों अब आपके मन में ये इच्छा हो रही होगी कि ये सारे स्पेशल फॉर्मूलाज और ये सारे एग्जैक्ट डायग्राम जिनसे cbse board exam के अंदर एमसीक्यूज बनाकर आपसे पूछेगा, अगर ये सब आपको एक ही जगह पर मिल जाए तो आपके तो मजे आ जाएंगे। दोस्तों आपकी इस समस्या का भी समाधान कर दिया गया है। किसने समाधान किया है दोस्तों? एजुकार्ट वालों ने cbse के Sample paper को समझकर और एनसीईआरटी को समझकर ये सारे ही पॉसिबल डायग्राम जो हो सकते हैं और ये सारे पॉसिबल फॉर्मुलेज जो हो सकते हैं जिनसे एमसीक्यू बनाए जा सकते हैं, वो सब आपके लिए कंपाइल करके इस वाली बुक में Sample question paper mathematics के अंदर ऐड कर दिए हैं। सब कुछ आपके लिए दे दिया है। आपको मैं यहां पर दिखाना चाहूंगा, जैसे कि मैंने यहां पर ले लिया आपके लिए ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सारे ट्रिकी में जितने भी पॉसिबल यहां पर हो सकते हैं आउटकम्स वो सब यहां पर आ चुके हैं। देखिए cbse के Sample paper में अभी जो मैंने आपको बताया कि भैया सेंटर और ये सेंटर वाला था और आपका ये सेक्शन वाला था, इसके अलावा भी कुछ हो सकता है भैया, मिड पॉइंट वाला भी हो सकता है, क्या पता इसी का सवाल आ जाए आपका। इसके अलावा सेक्शन फॉर डिस्टेंस फॉर्मूला हो गया, डिस्टेंस आपका ओरिजिन से निकालने का आ गया, मतलब each and everything about a chapter, हर एक चैप्टर के बारे में जो भी चीजें हो सकती हैं वो सब आपको यहां पर इस तरीके से बताई गई हैं। इनसे ही एमसीक्यू बनेगा, इनसे बाहर तो बनने ही वाला नहीं है। इस बुक के अंदर हर वो पॉसिबल डायग्राम, हर वो फॉर्मूला दिया गया है जिससे एमसीक्यू बनाकर cbse आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो मेरे बताए हुए इस ट्रिक से आप कोई सा भी नए पैटर्न पे सवाल आ जाए उसको आप क्रैक कर सकते हैं। तो अगर आप मेरी बताई गई ट्रिक्स और एग्जैक्ट पेपर पैटर्न पे तैयारी करना चाहते हैं, उसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं आने वाले पाँच से छह हफ्तों के अंदर, तो एजुकार्ट वालों की टर्म वन की Sample question paper की जो mathematics की वाली बुक है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। मैं इसको रिकमेंड करता हूँ। क्यों करता हूँ? क्योंकि मेरे दोस्तों इसके अंदर आपको बारह से ज़्यादा Sample papers मिल जाएंगे जो कि हंड्रेड परसेंट cbse के नए वाले पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं और उसको ध्यान में रखकर बनाए गए हैं। मार्केट में कोई और दूसरी बुक अभी नहीं है जो इस टाइप का क्वालिटी कंटेंट इतना स्ट्रिक्टली बेस्ड टू cbse आपको दे रही है, तो इसीलिए यही बुक है जहां पर आप प्रैक्टिस हो सकती है आपकी बढ़िया करके। तो मेरे मुन्नाओं, मेरे बच्चों, मेरे बच्चियों, सब कुछ सुन लो ध्यान से, आप लोग जाग जाओ, बहुत कम टाइम बचा है आपके पास, सिर्फ आपके पास चार से छह हफ्ते हैं तैयारी करने के लिए। तो अगर अभी तक भी आप सो रहे थे तो अब जाग जाओ, बहुत लेट हो चुका है। फटाफट से अपनी अपनी बुक्स आप ऑर्डर करके इसको मंगाएं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक कर कर आज ही इस बुक को ऑर्डर करके मंगाएं और आज से ही प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें। बारह तेरह Sample paper है, फटाफट सारे कर डालें। जितनी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी उतनी ही बढ़िया आपकी तैयारी हो जाएगी, क्योंकि अब बहुत ही कम टाइम बचा है आपके लिए। तो प्लीज इसको आप सीरियस लेकर अपनी तैयारी को शुरू करें। तो अगर अब हम बात करें सेक्शन सी की, जिसके अंदर आपके दो बड़े-बड़े केस बेस्ड के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कुछ इस तरह के, जैसे मैंने यहाँ पर एक सवाल आपको दिखा रहा हूं, मैं ले आ गया है मेरे द्वारा। अब इसके अंदर फाइव छोटे-छोटे एमसीक्यू।
होंगे, मल्टीपल चॉइस आपके क्वेश्चंस होंगे। तो पाँच दूनी दस आपके एमसीक्यू बनेंगे दो सवालों के अंदर। इस वाले पार्ट को, सेक्शन सी को आपको सॉल्व करना है अगले बीस मिनट के अंदर। तो कुछ इस तरीके से आपका अब टाइम मैनेजमेंट बन जाएगा, जो कि यहाँ पर आ रहा है आपके सामने देख सकते हैं। पूरा समअप कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, सेक्शन ए के लिए मैंने आपको बताया भैया आपको करना है ट्वेंटी मिनट्स के अंदर। सेक्शन बी जो है थोड़ा सा हार्ड था तो मैंने टाइम डबल कर दिया था, बीस के बाद चालीस मिनट, तो चालीस मिनट आपका ये, तो आपका कितना हो गया, एक घंटा आपका ये हो गया, ठीक है। टोटल पेपर आपका डेढ़ घंटे का है, नाइन्टी मिनट्स का, ये भी ध्यान रखना। तो सिक्सटी मिनट्स आपके ये हो गए। फिर मैंने अभी अभी आपसे कहा कि सेक्शन सी जो है एमसीक्यू बेस्ड वाला, केस बेस्ड वाले दो सवाल आपको सिर्फ और सिर्फ बीस मिनट में करने। एक सवाल दस मिनट में तो हो जाएगा ना, आराम से हो जाएगा, तो बीस मिनट इसके लिए, तो चालीस और बीस आठ अस्सी, यहाँ से अस्सी मिनट आपके हो गए। अभी भी आपके पास दस मिनट बच जाते हैं। इस दस मिनट में आप क्या करेंगे, तो मेरे दोस्तों एएमआर शीट के अंदर आप गोले भी तो भरेंगे ना, उसमें भी टाइम लगता है। जब आप गोले भरने बैठेंगे तो उसमें भी टाइम लगता है। तो इसीलिए वो जो आपके दस मिनट है वो टाइम आपका रहेगा रिवीजन टाइम का, मतलब उसमें आप चेक कर लेंगे कोई सवाल आपने गलत तो नहीं सॉल्व कर दिया, कोई गोला आपका मिस तो नहीं हो गया, सारे आपने आंसर फिल करे हैं या नहीं करें, कोई सवाल आपको उस टाइम समझ में नहीं आ रहा तो आप उसको दोबारा देख लेना एक बार, क्या पता आपके दिमाग में आ जाए। तो ये सारी चीज़ों के लिए आपके दस मिनट बाद के रहने वाले हैं। ओएमआर शीट भरने के लिए, रिविजन करने के लिए, चेक करने के लिए कोई छूटा या नहीं, कुछ गलत तो नहीं हो गया, ये सब चेक करने के लिए आपके दस मिनट थे। इस तरीके से नाइन्टी मिनट्स के अंदर पूरा का पूरा पेपर होगा। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप मेरी बताई गई इस ट्रिक को फॉलो करते हैं तो मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको ये गारंटी दे सकता हूं कि आपका गिवन टाइम के अंदर पूरा का पूरा पेपर बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाएगा और आपको रिवीजन का भी टाइम मिल जाएगा। तो अगर आप मेरी बताई हुई ट्रिक को सीखते हैं, आप मेरी वीडियो से कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं और फिर एजुकार्ट के टर्म वन वाली जो बुक है उससे आप प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। और ऐसी प्रैक्टिस से जब आप एग्जाम करने जाएंगे तो गिवन टाइम के अंदर ही अंदर आपका पूरा पेपर हो जाएगा। और मैं यही चाहता हूं कि आपका पेपर अच्छा जाए, आप चालीस के चालीस नंबर लाए, मैं तो ये चाहता हूं। तो इसीलिए मैंने आप कोई भी यहाँ पे कसर नहीं छोड़ी, पूरा का पूरा यहाँ पर आपको सब कुछ डिटेल में बता दिया है। तो प्लीज प्रैक्टिस कर लेना। सिर्फ डेढ़ सौ रुपये की वो एक किताब है Sample paper की प्रैक्टिस के लिए, वो मंगाइए और अपनी प्रैक्टिस घर बैठकर आप करते रहिए, ठीक है। इस तरीके से आपकी पूरी की पूरी तैयारी हो जाएगी। मैं आपके साथ जुड़ा रहूंगा। इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है। और हाँ, जो Sample paper की बुक मैंने बताई है, तो जो अभी तक सोए हुए हैं जाग जाओ और उसको मंगा लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ठीक है जी। बहुत जल्द लौटूंगा मैं फिर से। टाटा बाय बाय, खुदा हाफिज, फिर मिलेंगे वापस।